हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और मैं रंजना अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। और आज मैं लेकर आई हूँ बड़ोदरा स्पेशल तरी पोहा की रेसिपी। तो उसके लिए क्या-क्या चाहिए चलिए देखते हैं। और ये bataka pauva हमारे यहाँ यूपी में इसको bataka pauva बोलते हैं और यहाँ पे तरी पोहा बोलते हैं, जो कि रस्सा भी बनाया जाता है और उसके साथ ये लोग खाते हैं गुजराती लोग, और हमारे यहाँ चाय के साथ bataka pauva खाते हैं। तो चलिए देखते हैं, मैंने चाय भी बनाया है, देखते हैं इसके लिए क्या-क्या चाहिए। तो इसके लिए मैंने टमाटर, प्याज, आलू ये सब कुछ कट करके रख लिया है, धनिया कट करके रख लिया है, डेढ़ मतलब एक से डेढ़ नींबू रखा है, मिर्ची और लहसुन का पेस्ट बना लिया है और तड़के के लिए मैंने सरसों रखा है, मिर्ची दो कट कर लिया है और जीरा रखा है। इस तेल में मैं इसको डाल दूँगी, ये फ्राई कर लूँगी इसको अच्छे से भून जाए। उसके बाद मैं इसमें कटा हुआ प्याज डाल दूँगी, उसको भी ब्राउन कलर का हो जाए उतना भुनना है। उसके बाद मैं इसमें जो लहसुन का पेस्ट वो किया है ना वो डाल दूँगी, उसको भी भून लूँगी अच्छे से। फिर बाकी का जो टमाटर है, आलू है, ये सारी चीज़ें मैं इसमें ऐड कर दूँगी और फिर इन सबको मैं अच्छे से भून लूँगी। थोड़ा सा जो भी आपको मसाला घर का ऐड करना है वो आप डाल दो इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से, जितनी तीखी चाहिए उतना तीखा वो सब कुछ मैंने इसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और नमक टेस्ट के हिसाब से सब मैंने इसमें डाल दिया है। और इन सबको मैं मतलब चका चला के और ढक दूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। और ये जो डेढ़ नींबू मैंने रखा था ना, वो नींबू इसमें डाल दूँगी। और पोहा मैंने धो के साफ़ करके रख लिया है, ये नींबू का रस है वो मैं डाल दूँगी। ये भी इसके साथ ही आलू पक जाए उसके बाद इसको डालना है, वरना खटास की वजह से आलू नहीं पक, पकेगा। और ये मैंने डेढ़ चम्मच चीनी डाल दिया है। और जो पोहा धो के रखा था ना वो मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और अच्छे से मिक्स करके इसको चला चला के, और धनिया मैंने कट करके रखा था, ढेर सारा धनिया डाल दूँगी। मूंगफली मैंने पहले से ही भून के रख लिया था, वो मूंगफली मैं इसमें डाल दूँगी। और मेरा ये पोहा तैयार हो गया है। और बाकी देख लेते हैं इसमें जो तरी बनाते हैं उसकी रेसिपी। तरी के लिए मैंने लहसुन, मिर्ची, धनिया, अदरक ये सब कुछ पीस लिया है, एक प्याज कट किया है वो मैं फ्राई कर लूँगी। और जो पीस के रखा है ना लहसुन और मिर्ची का पेस्ट वो मैं इसमें डाल दूँगी, भून लूँगी। और जो मैंने टमाटर और लहसुन का वो पीसा था, प्योरी बनाया था, वो डाल दूँगी। और थोड़ा सा जो अंदर बचा था उसको मैं पानी से धो के डाल दूँगी। मिर्ची डाल दिया है मैंने, मिर्ची पीसा भी है इसमें, तो थोड़ा मिर्ची का ख्याल रखना है कितना डालना है अपने हिसाब से। इन सबको डाल के मैं इसकी तरी बना लूँगी और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। हमारे यहाँ यूपी में इसको चाय के साथ खाते हैं, पर यहाँ पे ये लोग तरी के साथ खाते हैं गुजराती लोग, और सच में बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार आप लोग इस, इस तरह से बना के ट्राई करना। और नींबू निचोड़ दो ऊपर से, आपको झीना वाला सेव चाहिए तो वो डाल दो। तो लाइक तो बनता है, शेयर कर दीजिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को फुल वॉच करिएगा। Thank you.